वो कहते हैं नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका और एक सेशन में जहां पे अपन समझने वाले हैं कॉस्टिंग के कुछ इंपॉर्टेंट फंडास जिनके ऊपर 10 मार्क का श्योर शॉट एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। It could be a MCQ question, it could be a practical और a theoretical question as well. तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करना सो that आपको ऐसे और कनेक्टेड वीडियोस मिलते जाएं। प्लस सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना because मैं ऐसे और वीडियोस लाते रहूंगा कॉस्टिंग के लिए और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए, which will be really helpful to you for your examinations. अब आज मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं difference between marginal and absorption costing, और उसी का एक PRACTICAL SUM भी मैं करवाऊंगा directly picked up from your ICAI module. तो कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और मॉड्यूल से आप लोग का वो क्वेश्चन भी हो जाएगा, और आपने कोई भी बुक से पढ़ा हुआ, I am sure कि जो भी प्रोफेसर से आपने पढ़ा होगा, मेरे से पढ़ा होगा, तो बाय डिफॉल्ट वो वाला सम तो हमको करवाना ही है। So I think that will also be really really beneficial to you. तो चलो let's start. सो ये नोट्स कहां से मिलेंगे आप लोगों को जो अभी मैं बता रहा हूं। So yes, if you have the magic book well and good, if not then description पे मैं मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रहा हूं, वहां से आप लोगों को मिल जाएंगे ये सारे के सारे नोट्स। ऑलराइट गाइस, तो चलो let's start on that note with distinction between marginal and absorption costing. तो सबसे पहले तो यही समझ में नहीं आता है लोगों को कि MARGINAL और ABSORPTION में फर्क क्या है बेटा। सो बरखुरदार, फर्क ये है that in absorption and marginal there is only one major point of difference and that is on treatment of fixed cost. Absorption costing fixed cost को पर यूनिट बेसिस पे डिटरमाइन करता है and marginal costing fixed cost को टोटलिटी पे रखता है। This is the major difference. और इस फिक्स्ड कॉस्ट की डिफरेंस की वजह से दोनों के वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक्स पे भी इंपैक्ट आता है। Alright guys, so I hope ये एक एटलीस्ट किक स्टार्ट आपको मिल गया होगा। अब कैसे होता है ये फिक्स्ड कॉस्ट का डिफरेंस, कैसे इसे वैल्यूएशन में ऊपर नीचे होता है, ये सारी चीजें अभी मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो सबसे पहला क्या बोला मैंने आपको कि difference between marginal and absorption is only one, again I am telling you, and that is treatment of fixed cost. In absorption the fixed cost is on a per unit basis. इसका मतलब आपको ABSORPTION में पहले fixed cost per unit calculate करना पड़ेगा। सो, आप ABSORPTION में फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट कैसे कैलकुलेट करोगे? ABSORPTION on the basis of, इसको बोलते हैं प्री डिटरमाइंड रेट। तो आपका बजटेड फिक्स्ड ओवरहेड्स पहले से आपको पता होना चाहिए, कितने यूनिट्स आप बनाने वाले हो वो पता होना चाहिए। इससे आपको पता चल जाएगा आपका फिक्स्ड ओवरहेड्स पर यूनिट। कई बार फिक्स्ड ओवरहेड्स पर आवर भी कैलकुलेट होता है। सो ये कैसे वर्कआउट होता है, I let you know right now.
तो मैंने क्या किया है पता है क्या, इस कॉन्सेप्ट को एकदम सिंप्लीफाइड बनाने के लिए आप जब आप नेक्स्ट पेज खोलोगे ना तो आपको दिखेगा कि मैंने यहाँ पे बना दिया है एक अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का पीएनएल अकाउंट। आईसीएआई का तुम लोग पीएनएल अकाउंट देखोगे ना तो वो कुछ ऐसा है, ठीक है। But any time all of us are comfortable with this T format of, uh, बोलते हैं ना पीएनएल अकाउंट, बस इसी में जब अपन लोग नंबर्स डालते जाएँगे ना, we will be able to easily solve any question जो MARGINAL और ABSORPTION का कनेक्टेड है। बस आपको एंड तक रहना है, फोकस्ड रहना है। मैं एक आईसीएआई का मॉड्यूल का भी सम करवाऊँगा, एकदम सिस्टमेटिकली तुम लोग के दिमाग में सेट हो जाएगा, is what my promise is. चलो on that note I am starting. So ABSORPTION costing versus क्या बोला, MARGINAL costing. ABSORPTION costing में fixed overheads per unit basis पे निकाला जाता है। तो इसका मतलब क्या है पता है क्या, इसमें आप लोगों को मैं एक चीज कहना चाहता हूँ कि अब्जॉर्प्शन हो या MARGINAL, दोनों का जो सेल्स है वो सेम रहता है, दोनों का जो वेरिएबल कॉस्ट है वो भी सेम रहता है, दोनों का वेरिएबल कॉस्ट भी सेम रहता है। तो सर चेंज क्या होता है? चेंज होता है खाली उनका फिक्स्ड कॉस्ट। ये फिक्स्ड कॉस्ट यहाँ पे पर यूनिट बेसिस पे आता है अब्जॉर्प्शन में, एंड MARGINAL में ये फिक्स्ड कॉस्ट टोटलिटी पे रहता है, दैट्स इट। अब सुनो ध्यान से कैसे ये पर यूनिट बेसिस पे निकालते हैं। तो देखो अब्जॉर्प्शन में जो बिजनेस होता है, फॉर एग्जांपल मेरा मोबाइल का बिजनेस है, मैं पूरे साल में दस हजार मोबाइल बनाने वाला हूँ। कितने हैं? दस हजार मोबाइल। तो वो लोग बोलते हैं भाई देखो दस हजार मोबाइल मैं बनाने वाला हूँ, मतलब दस हजार यूनिट्स बना रहा हूँ मैं। टोटल ये दस हजार यूनिट बनाने के लिए मेरा फिक्स्ड कॉस्ट कितना लगने वाला है, तो फिक्स्ड कॉस्ट मेरा क्या-क्या लगता है, तो से for example rent of factory हो गया, से मेरा जो सैलरी ऑफ एडमिन हो गया, ऐसे करके जितने भी इंश्योरेंस है, टैक्सेस है, जितने भी मेरे फिक्स्ड कॉस्ट है ना, उन सबको मैं कलेक्ट कर लूँगा। और यहाँ पे आ गया मेरे पास से, अ, forty lakh rupees. Forty lakh rupees is the total amount of fixed cost that I am planning to incur. तो इसके लिए वर्ड यूज किया गया है यहाँ पे बजटेड फिक्स्ड कॉस्ट। देखो सीन क्या है पता है क्या, आपको आपका प्रोडक्शन स्टार्ट करने के पहले ये फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट निकालना पड़ता है, बिकॉज जब आप अपना प्रोडक्शन स्टार्ट करके मार्केट में से फॉर एग्जांपल सेल करना स्टार्ट करोगे, तब आपके पास पहले उसके fixed cost per unit calculated होना चाहिए, बिकॉज तो ही आप अपना सेलिंग प्राइस निकाल पाओगे। भाई वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट आपको प्रोडक्शन के पहले पता है, फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट भी आपको ऐसे निकालना पड़ेगा पहले ही। वो आ जाएगा टोटल कॉस्ट पर यूनिट, उसमें आप प्रॉफिट ऐड करते हो और फिर बाद में आपका वो सेलिंग प्राइस बनता है। एनीवेज उसको साइड पे रखते हैं। So in short fixed cost per unit आपको पहले से ही निकाल के रखना पड़ता है। तो पहले से ही निकालना है मतलब आपको बजट बजटेड फिक्स्ड कॉस्ट पहले निकालना पड़ेगा 40 लाख डिवाइड बाय ये क्या है, ये आपका बजटेड प्रोडक्शन है। बट सर अपन ने जो सोचा वैसा नहीं हुआ तो, तो आगे बताऊंगा क्या होगा उसका impact. So budgeted fixed cost है आपका 40 लाख का। आपने सोचा कि आप टोटल 10,000 यूनिट बनाओगे, सो ये हो जाएगा आपका रुपीज 400 पर यूनिट का fixed cost. Clear everybody? Marginal में ये सीन ही नहीं है। MARGINAL में जो फिक्स्ड कॉस्ट टोटलिटी पे है ये एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट को ही वो लेता है, बात खत्म। सो MARGINAL में तो एकदम सिंपल हो गया। <clears throat> MARGINAL में तो जो क्वेश्चन में दिया है वो ही एज इट इज लेना है। जब मैं सम सॉल्व करूंगा तब आप लोग देखोगे और नोट करोगे, हाँ सर MARGINAL का तो फिक्स्ड कॉस्ट का कोई इंपैक्ट ही नहीं है, डन। अब ये ऐसा क्यों डिफरेंस हुआ, उसका रीजन है दूसरा। तो पहला कि भाई फिक्स्ड कॉस्ट की वजह से दोनों में डिफरेंस आता है, ABSORPTION और MARGINAL फिक्स्ड कॉस्ट इधर पर यूनिट पे, उधर फिक्स्ड कॉस्ट टोटलिटी पे। अब दूसरा समझना, दोनों का स्टॉक वैल्यूएशन। ABSORPTION में स्टॉक वैल्यूएशन होता है variable cost per unit plus fixed cost per unit के बेसिस पे, वेरेज वेरेज MARGINAL में stock valuation is done, whereas MARGINAL में stock valuation is done on the basis of variable cost per unit. Clear everybody? किसी को कोई भी डाउट इसमें, कोई शंका नहीं है ना, होना भी नहीं चाहिए। अब सुनो, जो भी मेरा स्टॉक आएगा, ठीक है, जो भी मेरा से फॉर एग्जांपल मेरा क्लोजिंग स्टॉक आया, अब मेरा क्लोजिंग स्टॉक आया 300 यूनिट्स, तो मैं क्या करूंगा, 300 यूनिट्स को मेरे को वैल्यू करना है, तो 300 units will be valued in case of absorption costing on the basis of variable cost per unit plus fixed cost per unit. But यही जब क्लोजिंग स्टॉक को वैल्यू करना है, होगा यहां पे भी 300 यूनिट्स ही, होगा यहां पे भी 300 यूनिट्स ही, but this will be variable cost per unit. In case of MARGINAL it will be 300 into खाली वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। याद रखना, बस यही डिफरेंस है, दैट्स इट। स्टॉक वैल्यूएशन यहां पे फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट को भी लेता है, MARGINAL बोलता है कि खाली वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट ही लेना है, दैट्स इट। क्या आप लोग सब लोग को समझ में आ गया गाइस, क्या होता है ABSORPTION एंड <clears throat> MARGINAL का डिफरेंस? दैट्स इट। अब इसको समझ में तो आ गया सर, बट प्रैक्टिकली अप्लाई करना है, इसके लिए मैंने बोला एक मैं सम सॉल्व करूंगा तब आपको क्लियर हो जाएगा, और कुछ नहीं है। अब ये आप लोग समझो सॉल्व करने को बैठोगे तो आप लोग देखोगे कि यार इतना बड़ा बड़ा ABSORPTION कॉस्टिंग का, MARGINAL कॉस्टिंग का स्टेटमेंट दिया है, कुछ तो भारी होने वाला है। कुछ भारी नहीं होने वाला है। आओ आप लोग को इंस्टीट्यूट के एक सम के थ्रू इसको कंफर्म करता हूं। तो देखो जो मेरा ये नोट्स है एक बार उसको अपन लोग देख लेते हैं। सो, यहाँ पे देखो क्या बोला है, the distinction in these two are illustrated as below. Sir कहाँ मिलेगा ये नोट्स? कमेंट्स में पिन किया है Telegram channel, click there, notes वहां पे मिल जाएगा। अदरवाइज मैजिक बुक आपके पास होगी तो MARGINAL चैप्टर में ये है। तो practice of charging both fixed and variable cost to the product absorbed on the basis of predetermined rate. Budgeted fixed, अब ये प्रीडिटरमाइंड रेट क्या है? Budgeted fixed overhead upon budgeted production. जो मैंने आपको बोला कि ये आपको पहले से पता होना चाहिए कि आपका बजटेड फिक्स्ड कॉस्ट कितना होने वाला है अपॉन बजटेड प्रोडक्शन आप कितना करने वाले हो, तो आपको पता चल जाएगा आपका budgeted fixed cost per unit कितना है। वही उसी को प्यार से रिकवरी रेट पर यूनिट भी बोलते हैं, इसी को प्यार से absorption rate, absorption fixed cost per unit भी बोलते हैं। तो ये फिक्स्ड ओवरहेड्स पर यूनिट निकाल लिया। क्यों निकाला? क्योंकि जब मेरे को वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक करना है तो मेरे को variable production overhead per unit के साथ fixed production overhead per unit भी चाहिए। ध्यान रखना, फिक्स्ड प्रोडक्शन ओवरहेड। एक्चुअली मुझे यहाँ पे लिखना चाहिए ये बजटेड फिक्स्ड कॉस्ट नहीं, इधर मेरे को लिखना चाहिए budgeted production related fixed cost, मतलब प्रोडक्शन वाला fixed cost upon budgeted production. ठीक है, done. Okay, but MARGINAL costing बोलता है ओनली वेरिएबल कॉस्ट के हिसाब से ही वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक होगा। Charge to the product and fixed cost are treated as period cost. Period cost मतलब इन टोटल जो एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट आया है वही MARGINAL में लिखना है, बात खत्म। In a nutshell, in absorption fixed cost product cost है, तो इसके लिए उसको पर यूनिट के बेसिस पे निकाला है और स्टॉक के वैल्यूएशन में भी वो fixed production cost per unit को ऐड किया है। बट MARGINAL में पीरियड कॉस्ट है, इसके लिए उसको इग्नोर कर दिया फिक्स्ड कॉस्ट को और खाली variable production overheads per unit ही लिया है। अब PRACTICAL SUM को सॉल्व करूंगा मैं यूजिंग माई दिस टेक्निक, जो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है ना, इसमें अपन सब कंफर्टेबल है and definitely we will use this and will be able to solve the question. और देखो मैंने इसमें आप लोगों को क्या बोला था, मैंने बोला ना सेल्स दोनों का सेम ही रहेगा, वेरिएबल कॉस्ट दोनों का सेम ही रहेगा, गेम बदलेगा फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट और फिर गेम बदलेगा स्टॉक वैल्यूएशन। आओ देखते हैं और इस सम को बहुत ही इजीली सॉल्व करते हैं। तो ये सम कहां पे मिलेगा सर? आप ही की आईसीएआई की मॉड्यूल में। आप लोगों को आपका बस एक आईसीएआई का मॉड्यूल ओपन करना है, उस मॉड्यूल में ये इलस्ट्रेशन आपको मिल जाएगा। ऑप्टिमाइज में भी है ये, तो वहां से भी आप लोग को चाहिए तो आप लोग देख सकते हो। Wonder Limited produces a single product Zest. आ जाओ इस क्वेश्चन के ऊपर एंड स्टार्ट करते हैं एंड सॉल्व करते हैं sum which differentiates MARGINAL and absorption costing in the easiest manner, जो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। कहीं पे आपको ये टेक्निक नहीं मिलेगा। Let's get started.
Yes, Wonder Limited manufactures a single product Zest. The figure relates to a 1 year period. Sales and production units 50% का दिया है, 100% का दिया है। Sales 8 lakh, 16 lakh. Production cost variable fixed, selling and distribution variable and fixed. मुझे बताओ, जब आप वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक करोगे तो आपको अब्जॉर्प्शन में ये दोनों लेना है, बट जब आप मार्जिनल करोगे तो आपको खाली वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट लेना है, बट जब आप अब्जॉर्प्शन करोगे तो variable production cost and fixed production cost दोनों लेना है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। Normal level of activity is 800 units. ये जो नॉर्मल लेवल ऑफ एक्टिविटी है ना, ये होता है आपका बजटेड प्रोडक्शन, बराबर है। आपको variable, uh, sorry fixed production cost, budgeted fixed production cost already दे दिया है। सो ये आपका बजटेड फिक्स्ड प्रोडक्शन कॉस्ट हो गया, समझ रहे हैं? तो आपको क्या मिल जाएगा? Correct, recovery rate per unit, जिसको बोलते हैं fixed production overhead per unit, जो मेरे वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक के लिए काम आएगा। Very important. Fixed cost are incurred evenly throughout the year and actual fixed cost are same as budgeted. बहुत अच्छी बात। There were no stock of Zest at the beginning of the year. ठीक है, सो इसका मतलब क्या हुआ कि सर ओपनिंग स्टॉक है zero. In the first quarter 220 units were produced and 160 units were sold. Very important notice. अब देखो सुनो, सबसे पहले अगर अपने को ये सम को सॉल्व करना है देन इन दैट केस अपने को पता चलना पड़ेगा कितना ओपनिंग स्टॉक है, कितना क्लोजिंग स्टॉक है। सो उसका अपना है ना एक सिंपल सा फॉर्मेट होता है। देखो क्या कि opening stock plus units produced, opening stock plus units produced is equal to closing stock plus units sold, closing stock plus unit sold. Opening stock क्या होता है भाई? ओपनिंग स्टॉक है मेरा जीरो, ऐसा मैंने ही क्वेश्चन बोल रहा है। यूनिट्स प्रोड्यूस कितना है क्वेश्चन में देखो जरा, आपको दिखेगा 220 यूनिट्स। यूनिट सोल्ड कितना है आपको दिखेगा क्वेश्चन में 160 यूनिट। आपको इसी से क्लोजिंग स्टॉक पता चल जाएगा एंड that is बेटा 60 यूनिट्स एंड that is बेटा 60 यूनिट्स। ये समझ में आ गया आप लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बिकॉज अब जब मैं इसी के बेसिस पे मेरा एक पीएनएल अकाउंट बनाऊंगा अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का, तब मुझे ये इंफॉर्मेशन काम आएगा। आओ क्वेश्चन को अभी और देखते हैं। Compute the fixed production cost absorbed by Zest if absorption costing used, calculate the under recovery and over recovery of overheads. तो अब ये सम करते करते समझेगा। अब देखो इधर सबसे पहले अब्जॉर्प्शन कॉस्ट में एक चीज अपने को बहुत इजी लगती है और वो है बाय सेल्स। ये अपन क्या कर रहे हैं, अब्जॉर्प्शन कॉस्ट के हिसाब से बना रहे हैं अपन लोग अपना profit and loss account. Absorption cost के हिसाब से बना रहे हैं अपन अपना profit and loss account. By sales, by sales कितना है क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको भाई 160 यूनिट्स आपने बेचा है, बराबर है, 160 यूनिट्स वर सोल्ड, तो 160 यूनिट्स आपने बेचा है। अच्छा, अगर आपने 160 यूनिट्स बेचा है तो क्या प्राइस है आपके एक यूनिट का? एक यूनिट का प्राइस कितना है? तो it is 8 lakh rupees divide by 400 unit. So 8 lakh divide by 400 and that is rupees 2000 per unit. ये आपका सेलिंग प्राइस पर यूनिट आपको मिला है। बॉस, इस ये सेलिंग प्राइस कैलकुलेट करने के लिए कोई बहुत नॉलेज नहीं चाहिए, बहुत एविडेंट है। आप लोग यहाँ से भी इससे भी कैलकुलेट करोगे तो भी आपको सेम ही आंसर आएगा। सही बोल रहा हूं मैं? तो अपने को into selling price per unit आ गया 2000 पर यूनिट। ये कैसे कैलकुलेट किया वो भी अगर आपको दिखाना है, आप लोग यहाँ पे दिखा सकते हो 8 लाख डिवाइड बाय 400 और 16 लाख डिवाइड बाय 800। सो 8 लाख divide by 400 units. So 160 into 2000 and this is rupees 3 lakh 20,000 and this is rupees 3 lakh 20,000. समझ में आ रही है आपको बातें मेरी? यस यस सर। तो बाय सेल्स मेरा आ गया है। अब आ जाते हैं अपन लोग ये साइड पे। सो, अब यहाँ पे सबसे पहले अपन लोग क्या लिखते हैं? ओपनिंग स्टॉक। यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक है जीरो, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। सेकंड कॉन्सेप्ट अपना क्या होता है ओपनिंग स्टॉक के बाद कि अपन लोग का कितना परचेजेस हुआ है या यूनिट जो प्रोड्यूस हुआ है उसके लिए क्या कॉस्ट लगा है, तो वो भी आप एक क्वेश्चन में दिया है वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट। तो टू वेरिएबल, ये डेबिट साइड है बाबा, ये अपना क्रेडिट साइड है, राइट। तो टू वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट। अब सुनो कितना यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है, 220 यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है, तो 220 यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है इनटू एक यूनिट बनाने के लिए कितना कॉस्ट लग रहा है वेरिएबल कॉस्ट, ये देखो ना three lakh twenty thousand divide by 400। भाई यहाँ पे सेल्स एंड प्रोडक्शन यूनिट्स 400 दिया हुआ है, तो ये three lakh twenty thousand divide by 400 करूंगा तो पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट मिल जाएगा। So three lakh twenty thousand rupees divide by three lakh twenty thousand rupees divide by क्या बोला है 400 units, 400 units. So 300 divided by 400 and it will be, and it will be rupees 800 per unit, and it will be rupees 800 per unit. तो 800 into 220 ये आता है rupees one lakh seventy six thousand. किसी को कोई शक? समझ में आ गया? ये अब बता दूं मैं, मार्जिनल में भी ये पूरा सिस्टम तो सेम ही रहने वाला है, एज it is copy करना है। गेम किधर बदलेगा? फिक्स्ड कॉस्ट पे, बिकॉज अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में आपको फिक्स्ड कॉस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा पर यूनिट बेसिस पे। जो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, जैसा मैंने बोला budgeted fixed production cost total divide by budgeted production. तो मेरे को बताओ बजटेड प्रोडक्शन कितना है, मेरे को बताओ बजटेड प्रोडक्शन कितना है? So budgeted fixed production cost वो लोग ने दिया हुआ है, दिया हुआ है सर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो इधर अपन लोग ने ले लिया one lakh sixty thousand. Budgeted production कितना है? बोलो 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 बोलो, बजटेड प्रोडक्शन कितना है? देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है normal level of activity, this is your budgeted production and that is 800 units. तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, हाँ, one lakh sixty thousand divide by 800 कितना होता है? And that is 200 units. But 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 अपने को देखना पड़ेगा, हाँ ये रहा budgeted level of activity, correct, ठीक है। देखो so one lakh sixty thousand divide by eight hundred, fixed cost तो फिक्स्ड ही है, वो तो प्रोडक्शन के बेसिस पे चेंज नहीं होता, ये तो अपने को बेसिक चीज पता है ना। डन, तो one lakh sixty thousand divide by eight hundred units आता है rupees two hundred per unit, rupees two hundred per unit. अब सुनो ध्यान से, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब आप यहां पे लिखते हो ना फिक्स्ड प्रोडक्शन कॉस्ट, तो हम लोग यहां पे लिखेंगे टोटल कितना यूनिट्स है सर, टोटल 220 यूनिट्स है, मल्टीप्लाई बाय क्या बोला है 200 पर यूनिट, 200 रुपीज पर यूनिट। बस यही सबसे बड़ा गेम चेंजर है as far as absorption is concerned. क्या दैट आपका जो टोटल प्रोडक्शन है multiply that by the number of units produced. So, uh, fixed cost production, fixed production cost per unit 200, कितना 200 पर यूनिट इनटू प्रोडक्शन कितना हुआ है 220 यूनिट्स, यहाँ पे भी 220 इंटू 800 किया था, कितना इजीली हो गया कि भाई यूनिट्स प्रोड्यूस 220 है, यूनिट्स प्रोड्यूस 220 है, एक यूनिट का वेरिएबल कॉस्ट कितना 800, एक यूनिट का फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट कितना है, हम लोग ने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया 200, and this works out to sir, this works out to rupees 44,000। Most crucial point, mark it as important. अब ये सम एकदम चुटकियों में खत्म हो जाएगा। आओ अब देखो और क्या क्या वो लोग ने दिया हुआ है, फटाफट अभी अपन लोग देख लेंगे and things will become very very easy. सुनो, uh, variable and selling distribution cost, इसमें कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है। तो ये वेरिएबल कॉस्ट है one lakh sixty thousand for four hundred units. अपन लोग ने कितना यूनिट सेल किया है, ये भाई साहब ये सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है, तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट तो sales number of unit sale पे आएगा ना। तो यहाँ पे अपन लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, selling and distribution cost, selling and distribution cost. मुझे बताओ सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट कितना है रे वो, कितना रे वो। So selling and distribution cost है मेरा इधर one lakh sixty thousand for four hundred units. तो मैं बोलेगा भाई वन लाख सिक्सटी थाउजेंड अगर फोर हंड्रेड यूनिट्स के लिए है तो, तो सेल्स कितना किया है 160 यूनिट के लिए कितना होगा, तो one lakh sixty thousand divide by four hundred into one sixty is equal to sixty four thousand.
Is equal to sixty four thousand. समझ में आया आप लोगों को ये चीज? And last but not the least is the fixed cost. Fixed cost कितना है? अब देखना यहां पे एक छोटा सा ट्विस्ट है, ध्यान रखना। ये जो टू लाख फोर्टी थाउजेंड दिया है ये तो पूरे साल का है। ये देखो ना, figures relate to a one year period, ये तो पूरे साल का है। अब पूरे साल में यहां पे जब अपन लोग ने किया था ना, तो बजटेड प्रोडक्शन 800 यूनिट अपन लोग ने लिया था पूरे साल का। अब अपना ये फिक्स्ड कॉस्ट है, इसमें कोई पर यूनिट पर यूनिट नहीं करना है, बस अपने को बताना है कि भाई ये टू लाख फोर्टी थाउजेंड पूरे साल का है। अपना ये जो, अ, स्टेटमेंट बन रहा है इज फॉर वन क्वार्टर, मतलब तीन महीना, मतलब तीन महीना। सो, अगर टोटल मेरा है टू लाख फोर्टी थाउजेंड तो तीन महीने का कितना, so two lakh forty thousand into three by twelve, ये आ जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड, ये आ जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड। ये नॉर्मल फिक्स्ड कॉस्ट है भाई, दो लाख चालीस हजार पूरे साल का है तो तीन महीने का सिक्सटी थाउजेंड। समझ में आया आपको? बन गया मेरा अब्जॉर्प्शन कॉस्ट के हिसाब से पीएनएल। बस एक लास्ट चीज बची है, क्या? बाय, क्या आता है by? Correct, by closing stock. अब सुनो कितना क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है सर, सिक्सटी यूनिट्स का क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है। इनटू आप क्या करते हो sir, variable cost per unit plus fixed cost per unit. अच्छा, variable cost plus fixed cost कितना है, तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट है आठ सौ per unit, fixed cost per unit कितना है दो सौ पर यूनिट। तो कितना हुआ sixty into one thousand per unit, कितना होता है सिक्सटी थाउजेंड, कितना होता है sixty thousand rupees. Gotcha everyone. So three lakh twenty thousand sales, closing stock आ गया, ओपनिंग स्टॉक में ओपनिंग स्टॉक जीरो है, variable production cost, fixed production cost, selling and distribution, and यहां पे, यहां पे, यहां पे जो अपने को दिख रहा है, हाँ ये फिक्स्ड कॉस्ट, तो ये फिक्स्ड कॉस्ट आप लोगों को अभी दिख रहा होगा, ठीक है, सिक्सटी थाउजेंड डन। इधर तक किसी को कोई भी तकलीफ नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। अब एक लास्ट चीज है, अगर तुम लोग ने नोट किया होगा तो वो लोग ने देखो सेकंड पार्ट में पूछा है अंडर और ओवर रिकवरी। यस, ये क्या होता है अंडर या ओवर रिकवरी, तो वो अब मैं आप लोगों को समझाऊंगा and things will be very very clear. ये लास्ट एस्पेक्ट है इस क्वेश्चन का। अब सुनना ध्यान से, मैं आप लोगों को है ना इसका लॉजिक बता रहा हूं, एकदम नेक्स्ट लेवल का लॉजिक है। मैं बाकी तो एज अ फॉर्मूला भी बता सकता हूं, बट ध्यान से सुनना लॉजिक को। मुझे क्या लगा था कि फर्स्ट क्वार्टर में कितना प्रोडक्शन होगा, भाई मुझे लगा था 800 यूनिट्स बनेंगे पूरे साल में, 800 बनेंगे पूरे साल में, तो into three by twelve first quarter के हिसाब से can I से 200 units, can I से 200 यूनिट्स फर्स्ट क्वार्टर में बनने चाहिए थे, बट मैंने बनाए 220 यूनिट्स एक्चुअल में, तो 220 यूनिट्स बनाए, मतलब कैन आई से 20 यूनिट जो मैंने ज्यादा बनाए हैं, हाँ 20 यूनिट्स कैन I से मेरे से बेटर बने हैं। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस तुम लोग को दिख रहा है यहाँ पे। अब एक यूनिट के ऊपर मैं 200 रुपया रिकवर कर रहा हूं in the name of fixed cost per unit. Ideally मुझे लगा था मैं 200 यूनिट बनाऊंगा इंटू 200, 40,000 रुपीज मेरे को फिक्स्ड ओवरहेड का मिल जाएगा। बट सुनो, मैंने तो 220 यूनिट्स बना दिए, मतलब 20 यूनिट्स जो मैंने एक्स्ट्रा बनाए हैं, क्या ना उन इन एक्स्ट्रा यूनिट्स के ऊपर भी 200 पर यूनिट मेरे को मिला रहेगा, राइट। सो कहना इसे मेरे को ज्यादा रिकवर हुआ है पैसा। भाई एक यूनिट से मैं 200 रुपया ले रहा हूं in the name of fixed overhead, fixed cost per unit के नाम पे 200 रुपया ले रहा हूं। अगर मैंने 220 यूनिट बनाए हैं तो 20 यूनिट जो एक्स्ट्रा बनाए उन एक्स्ट्रा यूनिट के ऊपर मैं एक्स्ट्रा 200 रुपया ले रहा हूं, मतलब 20 यूनिट्स जो एक्स्ट्रा बनाए into 200 per unit, and this works out to 200 into 20 rupees 4000। So can I say first quarter में 4000 रुपए मेरे को ज्यादा मिले, एंड इसको बोलते हैं ओवर रिकवरी। ओवर रिकवरी 4000 हुआ कैसे? 220 units extra into 200 per unit जो इधर मैं फिक्स्ड कॉस्ट का रिकवर कर रहा हूं। सो ये हो जाता है 4000 रुपीज का ओवर रिकवरी। समझ में आया everyone? Clear? Yes sir, done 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 done. So ये होता है मेरा ओवर रिकवरी ऑफ रुपीज 4000। अब ओवर रिकवरी हुआ है मतलब कहना है this is like a income, और इनकम अपन लोग कहां पे दिखाते हैं बेटा? Profit and loss credit side पे। तो यहां पे इसे तो मेरे पास जगह बहुत कम बचा है, बट अगर मैं इधर थोड़ा सा जगह कर देता हूं तो इधर मैं लिखता हूं बाय क्या ओवर रिकवरी, या इसको प्यार से ओवर ABSORPTION भी बोलते हैं, and that is rupees 4000। देखो मैंने ना पूरा एक वीडियो बनाया है मार्जिनल कॉस्टिंग के रिवीजन का, आप लोग वो भी देख सकते हो, उससे भी आइडिया आ जाएगा। अब सुनो, सेल्स 3,20,000 है, क्लोजिंग स्टॉक 60,000 है, ओवर रिकवरी है 4000 का, उसमें से मेरा कॉस्ट कितना गया 1,76,000, मेरा फिक्स्ड कॉस्ट गया 44,000, uh, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन गया 64,000, फिक्स्ड कॉस्ट गया 60,000, तो मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट आ रहा है 40,000। अभी प्रॉफिट लिखने का मेरे पास जगह नहीं है, बट मैं खाली आप लोगों को यहाँ पे बता दूं लिख के कि भाई मेरा ABSORPTION का, मेरा ABSORPTION का प्रॉफिट कितना है, तो मेरा ABSORPTION का प्रॉफिट आया है 40,000। प्लीज ये वीडियो को वापस से देख लो, ताकि या तुम लोग ये देख लो तो तुम लोगों को पूरा ये सिस्टम समझ में आ जाए, प्लस ये नोट्स पे भी तुम लोगों को दिख जाएगा मैंने कैसे इसको प्रेजेंट किया है।
सर अब फटाफट बता दो आपका MARGINAL वाला, आओ बता देता हूं। तो ये देखो, अब तुम लोग जब इंस्टीट्यूट का बुक खोलोगे तो तुम लोग देखोगे ओवर रिकवरी कितना है, 4000 over recovery of overheads. Logically आप लोगों को समझा दिया मैंने, बराबर है, ठीक है। फिर ये अपना कितना आया, प्रॉफिट यूजिंग ABSORPTION COSTING, ये देखो 40,000। अब बचता है क्या, MARGINAL। MARGINAL के लिए मैंने आपको बोला ही कि एकदम इजी है, फटाफट 2 मिनट में हो जाएगा, लेजिट 2 मिनट में, ध्यान रखना। तो ये देखो MARGINAL का मेरा स्टेटमेंट, ये मेरा MARGINAL COSTING का स्टेटमेंट। सबसे पहले मैं लिखता हूं बाय सेल्स, कुछ नया नहीं लिखना है आपको, जो अपन ने उधर लिखा हुआ है एज इट इज वही लिखना है। बाय सेल्स उधर कितना था याद करो, 3,20,000 लिख दो। ओपनिंग स्टॉक अगर होता तो चेंज होता, बट अभी फिलहाल इसमें तो नहीं है, तो डैश। वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स में कोई चेंज नहीं आएगा, तो उधर था 1,76,000, देखना है तो देख लो, दिख जाएगा आपको। अरे देखो रे बाबा, 1,76,000 बराबर है। फिक्स्ड कॉस्ट में चेंज आता है, फिक्स्ड कॉस्ट इसमें जो एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट है आपको वही लिखना है। तो एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट कितना है बेटा guys, actual fixed cost, actual fixed cost कितना है गाइस, प्लीज बोलो बोलो बोलो, tell tell. So actual fixed cost है मेरा, एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट है मेरा क्वेश्चन में दिया हुआ है, and that ladies and gentleman is rupees, ये रहा, ये रहा, that is rupees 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 one lakh sixty thousand for the full year. तो 3 महीने का कितना, बस क्यों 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 सर, ये तो बजटेड है ना, बट यहाँ पे लिखा है ना वो लोग ने, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट। देखो मैं ब्लू में हाईलाइट कर रहा हूँ, actual fixed cost are same as budgeted. अगर एक्चुअल होता 56,000 तो 56,000 लिखता, एक्चुअल होता 75,000 तो 75,000 लिखता। इधर चुपचाप एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट लिख देना है, विच इज 1,60,000। इसको क्या हो गया भाई पेन को, which is 1,60,000 into 3 by 12 and that is 40,000. Simple. बाकी एज इट इज आपने यहाँ पे जो लिखा है वो सब चीजें लिखनी है। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कितना है 64 लिख दो एज इट इज। फिक्स्ड का फिक्स सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन कितना है 60,000 एज इट इज लिख दो। So variable selling distribution sir, uh, 64,000 था, एज इट इज लिखना है, टेंशन ही नहीं है। Sir, uh, fixed selling and distribution sir 60,000 था, एज इट इज लिख दो बिंदास। बचा क्या खाली last by closing stock 60 units है, यस सर 60 यूनिट्स है, but this is valued on, correct, this is valued on variable production है ओवरहेड पर यूनिट। तो यहाँ पे variable production overhead per unit कितना है, वेरिएबल प्रोडक्शन पर यूनिट।
हाँ, वेरिएबल प्रोडक्शन पर यूनिट है 220 पर यूनिट, ये देखो ना इधर दिया हुआ है variable production per unit, sorry 800 per unit, तो 800 पर यूनिट आ जाएगा। बाकी और कोई चीज का अपने को टेंशन लेना ही नहीं है। तो 60 इंटू 800 कितना होता है, 48,000। ये आपका क्लोजिंग स्टॉक आ गया 48,000। अब बताओ फटाफट कितना आता है प्रॉफिट। सो देखो 3,20,000, इसमें sir over recovery under recovery कुछ नहीं आएगा। मैंने बोला ना एज इट इज कॉपी करना है, खाली दो चीजें चेंज होगी, एक्चुअल फिक्स कॉस्ट लेना है और इधर क्लोजिंग स्टॉक को खाली वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड पे लेना है, that's it. So 3,20,000 plus 48,000 less 1,76,000 less 40,000 less 1,24,000, ये आपका प्रॉफिट आ जाता है, ये आपका नेट प्रॉफिट आ जाता है 28,000 MARGINAL COSTING का। और अगर आप लोग नोट करोगे ये रहा profit as per MARGINAL COSTING 28,000। इसी के साथ होता है ये कॉन्सेप्ट कंप्लीट। अब प्लीज ये नोट्स को आप लोग एक बार गो थ्रू कर लेना। इस नोट्स में मैंने सारी वो चीजें लिख दी है जो आप लोगों को चाहिए। बाकी रिकंसिलिएशन करना है वो भी आप लोग कर सकते हो। And use this method, PNL method, इससे आपका एकदम सिस्टमैटिकली काम हो जाएगा। समझी गुड एवरीबॉडी, कैसा लगा आपको सेशन? तो मैंने ये सम भी करवा दिया है आप लोगों को, इसी के साथ आईसीएआई का मॉड्यूल का एंड कॉन्सेप्ट भी बता दिया है। अच्छा लगा तो do like it and share it with your juniors and colleagues. And also आप लोगों को कोई स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट चाहिए तो प्लीज मुझे कमेंट्स में बताना, will make it for you. ठीक है, बाकी मेरे पास हर एक चैप्टर का मैंने प्रैक्टिकल का और थियोरी दोनों का रिवीजन भी डाला हुआ है, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, वो भी आप लोगों को काफी हेल्पफुल होगा। Keep smiling, thank you so much, take care.